हेलो प्यारे बच्चों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल Study Net में। आज के इस शॉर्ट वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं respiration, जो लाइफ प्रोसेस चैप्टर से रिलेटेड है। तो चलो without wasting more time let's get the video started. तो आखिर respiration होता क्या है? Respiration is the process of releasing energy from food, यानी जो हम खाना खाते हैं उस खाने से जो एनर्जी रिलीज होता है उस पूरे के पूरे प्रोसेस को हम respiration कहते हैं। Food is the fuel for energy production in cells. जैसे कि एक बाइक को, एक कार को रन करने के लिए हमें फ्यूल की ज़रूरत पड़ती है, तो उसमें फ्यूल क्या होता है? पेट्रोल और डीजल। तो इन द सिमिलर वे हमारी इस बॉडी को रन करने के लिए भी फ्यूल की ज़रूरत पड़ती है, और वो फ्यूल क्या है? हमारा फूड। ठीक है, हमने लास्ट में पढ़ा था कि डाइजेशन के अलग-अलग प्रोसेस होते हैं, जिसमें एक प्रोसेस था एसिमिलेशन, जिसमें फूड जो होता है वो एसिमिलेट होता है। तो यहाँ पे मैंने एक वर्ड यूज़ किया है एसिमिलेटेड फूड। तो एसिमिलेटेड फूड आखिर दो काम करता है। पहला काम क्या होता है कि वो एज अ फ्यूल काम करेगा एनर्जी देने के लिए, ताकि जितने भी अदर लाइफ प्रोसेसेस हैं वो अच्छे तरीके से रन कर पाए। इसका दूसरा काम होता है एज अ मटीरियल यूज़ होना, किस चीज़ के लिए भाई? बॉडी के ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए, और साथ-साथ में टिश्यू रिपेयर के लिए, यानी टिश्यू का रिपेयर होने के लिए, बॉडी के ग्रोथ के लिए भी उस फूड की ज़रूरत पड़ती है। तो एक फूड दो पार्ट में बट जाता है, या यूँ कहो तो एक फूड का दो काम होता है। पहला एनर्जी देना, दूसरा बॉडी के ग्रोथ में और सेल के रिपेयर में मदद करना। The process of respiration involves taking in oxygen into the cells, using it for releasing energy by burning food and then eliminating the waste products like carbon dioxide and water from the body. आखिर ये respiration कोई छोटा सा प्रोसेस नहीं है, ये एक बड़ा सा प्रोसेस है। इस पूरे प्रोसेस में क्या होता है कि हम ऑक्सीजन को लेते हैं, ये सेल के अंदर जाता है, उसके बाद वहाँ से ये एनर्जी रिलीज होता है। कब? जब ये फूड क्या होता है, छोटे-छोटे पार्टिकल्स में टूट जाता है। उसके बाद ये साथ-साथ में क्या करता है, वेस्ट प्रोडक्ट को भी हमारे बॉडी से बाहर निकाल देता है। अगर, अब अगर मैं आपको एक एज अ रिएक्शन आपको ये दिखाऊं तो कुछ इस तरीके से होगा। हमने फूड लिया, उस फूड में ऑक्सीजन मिक्स हुआ, उसके बाद ये फूड क्या करेगा, carbon dioxide, water plus energy release करेगा। Next, the process of respiration which releases energy takes place inside the cells of the body, so it is known as cellular respiration. तो इसको हम सेलुलर respiration क्यों कहते हैं बेटा? इसके पीछे का रीज़न ये है कि ये पूरा का पूरा प्रोसेस जो होता है वो हमारे बॉडी के सेल के अंदर होता है, इसीलिए इसको कहते हैं हम सेल्यूलर respiration. अब एक बहुत बड़ा क्वेश्चन हमारे दिमाग में आ सकता है कि सर हाँ, ऑक्सीजन जब हम लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड जब हम छोड़ते हैं, तो ये तो ब्रीदिंग भी हो गया, तो आखिर ब्रीदिंग और respiration में क्या डिफरेंस है? तो इन दोनों में मेजर डिफरेंस है और वो मैं आप लोगों को बताता हूँ। पहला पॉइंट तो ये है कि breathing is a mechanism by which organisms obtain oxygen from the air and release carbon dioxide, but respiration is a more complex process. It includes breathing as well as oxidation of food in the cell of the organism to release energy. तो अगर मैं ब्रीदिंग की बात कर रहा हूँ बेटा, तो ब्रीदिंग का मतलब हो गया सिर्फ ऑक्सीजन को लेना और कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ देना। लेकिन अगर मैं respiration की बात करूँ तो respiration में ब्रीदिंग तो इंक्लूड होता ही है, यानी हम का ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते भी हैं, लेकिन साथ-साथ में बॉडी के अंदर जाकर सेल के अंदर ऑक्सीडेशन ऑफ फूड भी होता है। फूड का ऑक्सीडेशन होना, साथ-साथ में एनर्जी का रिलीज होना, ये सारी चीज़ें हमारा respiration कवर करता है। Next, breathing is a physical process. अगर आपसे क्वेश्चन पूछ दिया जाए तो आप जरूर इन सभी पॉइंट्स को मेंशन करना कि ब्रीदिंग क्या है, एक फिजिकल प्रोसेस है, जबकि respiration क्या है, एक बायोकेमिकल प्रोसेस है, जिसमें क्या होता है, ऑक्सीडेशन ऑफ फूड होता है। Next, the process of breathing involves the lungs of the organism, where whereas the process of respiration also involves the mitochondria in the cells where food is oxidized to release energy. यानी अगर मैं ब्रीदिंग की बात करूं तो ब्रीदिंग में कौन सा हमारा पार्ट इन्वॉल्व होता है, that is lungs. लेकिन अगर मैं respiration की बात करूं तो उसमें लंग्स तो होता ही है, एज वेल एज वहाँ पे माइटोकॉन्ड्रिया का भी यूज़ होता है। क्यों? क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया को हम लोग क्या बोलते हैं, power house of the cell. ये एनर्जी देने में मदद करता है, इसलिए माइटोकॉन्ड्रिया का भी यहाँ पे यूज़ होता है। The main purpose of respiration is the release of energy from the oxidation of simple food molecules like glucose. ठीक है, अगर मैं बात करूं तो आखिर ये होता क्या है, respiration का मेन पर्पस क्या होता है, बॉडी में एनर्जी रिलीज करना। जो हम खाना खाते हैं उसके खाने के बाद वो छोटे-छोटे पार्ट्स में टूट जाता है, वो ग्लूकोज को और तोड़ देता है, उसके बाद ये बॉडी में क्या करता है, एनर्जी रिलीज करता है। क्या आप बता सकते हो कि ग्लूकोज का फॉर्मूला क्या है? जल्दी से बताओ ग्लूकोज का formula C six H twelve O six. ठीक है, ये हमारा ग्लूकोज का फॉर्मूला है। Next, respiration is the opposite of photosynthesis. आखिर ऐसा क्यों? ये देखो लिखा है मैंने कि फोटोसिंथेसिस में क्या होता है, फोटोसिंथेसिस में फोटोसिंथेसिस में फूड बनता है यानी ग्लूकोज बनता है, किस किस चीज़ के मदद से, carbon dioxide, water and sunlight energy, और ये क्या करता है, ऑक्सीजन को रिलीज करता है। लेकिन अगर मैं respiration की बात करूं तो respiration में जो फूड होता है यानी ग्लूकोज, वो टूटता है, उसमें किसका यूज होता है, ऑक्सीजन का, और ये कार्बन डाइऑक्साइड देता है, वाटर भी और एनर्जी के साथ साथ। तो फोटोसिंथेसिस में क्या होता है, ऑक्सीजन को ले, सॉरी, ऑक्सीजन देता है, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड लेता है, साथ साथ में इसमें ग्लूकोज का फॉर्मेशन होता है। लेकिन अगर मैं respiration की बात करूं तो respiration में क्या होता है, ऑक्सीजन को हम लोग ले रहे हैं और कार्बन डाइऑक्साइड दे रहे हैं, और साथ साथ में यहाँ पे ग्लूकोज यानी फूड को तोड़ा जाता है, यहाँ पे बनता नहीं है, टूटता है।
देन एक और क्वेश्चन हमारे दिमाग में आ सकता है कि how is the energy released during respiration stored. आखिर जैसे बैटरी के अंदर हम एनर्जी को स्टोर करके रखते हैं, उसी प्रकार से हमारा जो बॉडी है वो इसको स्टोर कैसे करता है। हमें तो यहाँ तक पता चल गया कि respiration के थ्रू हमारा बॉडी एनर्जी रिलीज करता है, लेकिन उस रिलीज्ड एनर्जी को वो स्टोर करके कैसे रखता है। The answer is the energy produced during respiration is stored in the form of ATP molecules. तो एटीपी फुल फॉर्म क्या होता है ये हम लोग अभी देखेंगे। In the cell of the body and used by the organism as when required. यानी जैसे ही बॉडी से एनर्जी रिलीज हुआ ये एटीपी मॉलिक्यूल्स के फॉर्म में हमारे बॉडी में सेव हो जाएगा और उसके बाद जब भी इसको ज़रूरत पड़े ये क्या करेगा, हमारा बॉडी उस जगह से उसको ले लेगा। It is just like the inverter जो आपके घर में होता है, जब तक इलेक्ट्रिसिटी चलता है वो एनर्जी सेव होता रहता है वहाँ पे, लेकिन जैसे ही इलेक्ट्रिसिटी चली जाती है वो इन्वर्टर क्या करता है, आपके पूरे हाउस को पावर सप्लाई प्रोवाइड करता है। ADP is a substance called adenosine diphosphate. It has low energy content. तीन चीज़ आपको याद रखना है। सबसे पहले तो आपका हो गया एडीपी, ठीक है। दूसरा आपका हो जाएगा एटीपी। एटीपी का फुल फॉर्म क्या होता है, एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट, और इसका हाई एनर्जी होता है। एडीपी यानी एडिनोसाइन डाइफॉस्फेट, इसका एनर्जी लो होता है। एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट, इसका एनर्जी हाई होता है। इसके साथ साथ एक और याद रख लो, that is inorganic phosphate. Inorganic phosphate क्या होता है, एक ऐसा सब्सटेंस होता है जिसमें एक फॉस्फेट ग्रुप होता है, ठीक है, जिसमें फास्फोरस और ऑक्सीजन दोनों मिक्स होता है। अब आगे देखते हैं कि ADP combines with inorganic phosphate by absorbing the energy released during respiration to form ATP. यानी होता क्या है, जरा हम लोग इसको एक इक्वेशन के थ्रू समझते हैं। एडीपी मॉलिक्यूल किसके साथ मिक्स होता है, फॉस्फेट ग्रुप के साथ, साथ साथ में इसको एनर्जी मिलता है और ये क्या फॉर्म करता है, एटीपी। अब कौन कहाँ से मिलता है जरा देखते हैं। एडीपी लो एनर्जी होता है, फॉस्फेट ग्रुप तो उसको मिल जाता है। एनर्जी कहाँ से मिलता है, respiration से, ठीक है। respiration से जो एनर्जी रिलीज हुआ इस एनर्जी को कन्वर्ट कर दिया जाता है एटीपी, और एटीपी क्या होता है, हाई एनर्जी होता है। इसीलिए इसको हम कहेंगे कि energy is stored in the cell in the form of ATP. Next अगर देखते हैं, when the cell needs energy, तो अभी तक तो हमने देखा कि एटीपी के फॉर्म में हमारा सेल उसको कंटेन कर लिया, उसको सेव करके रख लिया। तो जब हमारे बॉडी को, जब सेल को एनर्जी की ज़रूरत पड़ेगी तब ये एटीपी को क्या करेगा, तोड़ देगा। कैसे तोड़ेगा, ध्यान रखना, तोड़ते वक्त इसको किसकी ज़रूरत पड़ेगी, वाटर की ज़रूरत पड़ेगी। अब ये तोड़ेगा कैसे, जरा देखो। एटीपी किस तरीके से टूटता है, ADP plus phosphate plus energy, यही सेम।
ठीक है, अब तो आपको पता ही है कि जनरली एडीपी होता है लो एनर्जी, ठीक, साथ साथ में ये क्या करता है, एक और एनर्जी देता है जिसका यूज़ हमारा सेल करता है। Next, the energy is equivalent to 30.5 kilo joule per mole. ये याद रख लेना, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में काम आएगा। 30.5 kilo joule per mole. It is use to carry out all the endothermic reactions taking place in the cell. हमारे सेल के अंदर जितने इंडोथर्मिक रिएक्शंस होते हैं, अब यहाँ पे दो प्रकार के रिएक्शंस आते हैं, एक होता है इंडोथर्मिक, एक होता है एक्सोथर्मिक। इंडोथर्मिक का मतलब जो हीट को कंज्यूम करता है, ठीक है, वो हो गया इंडोथर्मिक। और जो हीट को देता है उसको कहते हैं हम एक्सोथर्मिक, ठीक है। एक्सो का मतलब जो देने वाला है, इंडो का मतलब जो अंदर ही अंदर होता है। ADP can be converted into ATP by absorbing energy produced during respiration, and ATP can be converted back to ADP, releasing energy to be used by the cell again and again. और ये एक साइकिल के जैसा क्या होता है, चलता ही रहता है, ठीक है। यानी एडीपी को, एडीपी को हम एटीपी में कन्वर्ट कर सकते हैं एनर्जी लेकर, ठीक है, और एटीपी को हम एडीपी बना सकते हैं एनर्जी को रिलीज करके, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा एक साइकिल चलता ही रहता है। जब हमारे बॉडी को एनर्जी की ज़रूरत होती है तो वो एनर्जी फॉर्म करते रहता है, और जब एनर्जी का फॉर्मेशन हो गया तब इसको जब बॉडी को एनर्जी की ज़रूरत पड़ी तो ये वापस एनर्जी को रिलीज़ कर देता है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। आप मुझे इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हो, आईडी नीचे दिया हुआ है। Thank you so much for watching this video. मिलता हूँ दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए everyone take care, be safe, keep learning and keep watching Study Net.